तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, क्या आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप show charging information setting को आप इनेबल करना चाहते हैं और इस setting के बारे में आप पता लगाना चाहते हैं कि इस setting को इनेबल करने से क्या होता है और इस setting को डिसेबल करने से क्या होता है, हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर या हमारे डिस्प्ले के अंदर क्या परिवर्तन पड़ता है, वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो अगर आप इसे यूज करना चाहते हैं तो कैसे आप यूज कर सकते हैं और क्या आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर परिवर्तन पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना setting ओपन करना है। जैसे आप यहाँ पे setting ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा setting, आपको नीचे आना है। जैसे आप यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे आपको होम स्क्रीन पे क्लिक करना है, यानी कि आपको डिस्प्ले पे क्लिक करना है। आपको डिस्प्ले के अंदर ये setting मिल जाएगी। अगर होम स्क्रीन के अंदर मिल जाती है तो आपको वहां पर भी आपको ओपन कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा show charging information setting. तो इस setting से क्या होता है, यहाँ पे आपको पूरा डिटेल्स में बताया जाता है। यहाँ पे आपको आपको बताया जाता है कि अगर आप इसे इनेबल करेंगे तो आपके मोबाइल फोन के अंदर आपका चार्जिंग information आपके लॉक स्क्रीन पे आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इस setting को डिसेबल कर देंगे तो वहां पे आपका चार्जिंग का इंफॉर्मेशन देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे अपना मोबाइल फोन चार्जिंग में लगाते हैं और वहां पे आपको बता दिया जाता है कि एक घंटे में, दो घंटे में आपका मोबाइल फोन फुल हो जाएगा, आपका मोबाइल फोन सौ परसेंट चार्ज हो जाएगा, वो यहाँ पे हाइड हो जाता है अगर आप इस setting को डिसेबल करते हैं तो। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इस setting को इनेबल करेंगे और इनेबल करने के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, अपने मोबाइल फोन को मैं चार्जिंग में लगाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे अपने मोबाइल फोन को चार्जिंग में लगा दिया है। लगाने के बाद यहाँ से मैं इसे लॉक कर देता हूँ। लॉक करने के बाद मैं यहाँ पे एक बार उंगली रख देता हूँ और उंगली रखने के बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा आपकी चार्जिंग information आपको देखने को मिल रही है कि आपका जो मोबाइल फोन है वो कितनी देर में, आपका कितने घंटे में फुल हो जाएगा देखने को मिलेगा। अगर आप इस setting को यहाँ से आप इनेबल कर देंगे, यानी कि डिसेबल कर देंगे इस setting को, और उसके बाद दोस्तों क्या होगा कि आपका मोबाइल फोन लॉक होगा। लॉक होने के बाद अगर आप एक बार यहाँ पे टच करेंगे तो अब आपका यहाँ पे कोई भी स्क्रीन यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। जब आप इस पर डबल टैप करेंगे तो फिर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा चार्जिंग information, और आपके ऑफ स्क्रीन पे यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा कि आपका मोबाइल फोन कितने परसेंट चार्ज होगा। तो ऐसे आप इस setting को अपने मोबाइल फोन के अंदर आप यूज कर सकते हैं। अगर आप इसे इनेबल करेंगे, इनेबल करने के बाद क्या होगा कि आपके लॉक स्क्रीन पर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका जो मोबाइल फोन है कितने देर में, कितने घंटे में आपका फुल हो जाएगा। अगर आप इसे डिसेबल कर देंगे तो यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ऐसे आप अपने मोबाइल फोन के अंदर इस setting को यूज कर सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पूरा डिटेल्स में पता चल गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन ऑन कर लेना। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।